प्रियशोधागण, आप सुन रहे हैं गुरुदेव रविंद्र नाठ टैगोर की अध्विती रचना, गीतांजली आपके अपने एप बुक ओडियो पर मेरे यानि आकांग्शा मधुर के साथ, गीतों के इस माला में संकलित अगला गीत है घिराई आसाढ़ी संध्या, इस गीत में आसाढ़ मास की उस संध्या का वड़न है, जो वर्षा के कारड भीग गई है, और जिसके कारड मन भी भीग साजाता है, गीत इस प्रकार है, घिर आई आसाढ़ी संध्या, डूब गया दिन धल कर, बंधन हीन व्रिष्ट की धारा, जर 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 ती गल कर, घर के कोने बैठ विजन में, क्या जो सोचूं अपने मन में, भीगी हवा यूथी कावन में, क्या कह जाती चल कर, बंधन हीन व्रिष्ट की धारा, जर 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 ती गल कर, घिर आई आसाढ़ी संध्या, डूब गया दिन धल कर, बंधन हीन व्रिष्ट की धारा, जर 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 ती गल कर, आज लहर लहराई ही अमें, धून्धे कूल न पाता, ओ दिवन का फूल महक कर, मेरे प्राड रुलाता, यहाँ मन की दशा का वड़न है, इन पंक्तियों में, कूल का अर्थ है तट, यानि किनारा, और ओदा का अर्थ है गीला, नम, अठातिया, कि मन धून्ध कर भी कोई किनारा नहीं पाता है, और गीले वन के फूल महक कर, प्राड़ों को रुलाते हैं, आज लहर लहराई ही अमें, धून्धे कूल न पाता, ओ देवन का फूल महक कर, मेरे प्राड रुलाता, अधियारी निश की पहरे ये, भरदू किस सुर की लहरे ले, कौन भूल जो सब कुछ भूले, प्राड आज आकुल तर, बंधन हीन व्रिष्टी की धारा, झर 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 ती गल कर, घिर आई आ साढ़ी संध्या, डूब गया दिन धल कर, बंधन हीन व्रिष्टी की धारा, झर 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 ती गल कर,